क्या मतलब?
मतलब ये कि बीजू हमारी कैद में है। अगर तूने वही किया जो तुझसे कहा गया है तो बच जाएगा, नहीं तो उसकी लाश तक नहीं नजर आएगी।
नहीं मालिक, ऐसा सोचना भी मत। मैं वही करूंगा जो आप कहोगे।
देर आए तो रुस्त आए, ये हुई ना समझदारी की बात। पर हाँ, जिस दिन तूने हमारे खिलाफ मुंह खोला उस दिन ना बीजू रहेगा ना तू।
ये तो
हमारा ड्राइवर भवानी है। तुम यहाँ कैसे?
आपसे क्षमा मांगने के लिए मालकिन, मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया है।
कैसा पाप?
मैं सुनाता हूं इस पापी के पाप। ये वो नमक हराम है जिसने 25 साल पहले हमारे बबलू का अपहरण कर गायब हो गया था। अबे तू यमलोक में भी छुपा होता ना तो तुझे पकड़ लाता ये करमचंद। समझा?
क्या बिगाड़ा था रे हमने तेरा जो तुमने हमसे ऐसा बदला लिया?
उस कोमल सी जान को मारने की क्या आवश्यकता थी?
मारा नहीं मालिक, मारा नहीं मैंने उसको। वो तो अभी भी जीवित है।
इसीलिए जीवित रखा इसने कि इस बार लाखों नहीं करोड़ों वसूल कर सकता हमसे। तुझे फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी, समझा?
लेकिन हमारा बबलू है कहां?
उसे कुछ हो गया तो?
अरे उससे कुछ नहीं होगा बहन, इस बार वही होगा जो तू चाहेगी। मैं कसम खाता हूं अपने बेटे का मरा मुंह देखूं अगर बबलू को सही सलामत नहीं ला सका। चल बता कहां छुपा रखा है तूने हमारे बबलू को।
कौन है आप?
अरे मैं तेरा मामा हूं।
मामा?
तेरी असली माँ का असली भाई। मैं तुझे तेरे असली परिवार के पास ले जाने के लिए आया हूं। चल।
मगर मेरा परिवार तो मैं और मेरे बापू।
अरे वो भागा हुआ अपराधी है। रुक जाओ, हमारे रास्ते से हट जाओ।
अगर हमने बीजू को यहां से जाने दिया तो हमारे टुकड़े टुकड़े करवा देगा भवानी बॉस।
जब तक इसके असली माँ बाप हमें 10 करोड़ रुपया लाकर नहीं देंगे, हम इसको यहां से जाने नहीं देंगे।
देखता हूं कैसे नहीं जाने देते।
रुक जाओ।
भागो यहाँ से।
वही आंखें, वही चेहरा, मेरा बबलू, यही है मेरा बबलू। यशोदा, यही है मेरा बबलू।
बहन, नजर न लगे तुम्हारी किस्मत को, दो दो बिछड़े बेटों के साथ इतने साल बाद मिलन।
वाह जगन्नाथ धाम, देख लिया तेरा चमत्कार। जय हो चार धाम, जय हो।
जिस तरह हमारे देश को जोड़ा चार धाम ने, उसी तरह आज मेरा पूरा परिवार भी जुड़ गया।
बेटा, इन्हें पहचानते हो ना? ये तेरे पिता हैं और ये गोविंद है, तेरा भाई, तेरे खो जाने के बाद पैदा हुआ था। ये तेरे मामा जी हैं। तुझे ढूंढकर इन्होंने अपनी बहन पर बड़े उपकार किए हैं।
कैसी गहरों जैसी बातें करती हो बहन, उपकार कैसा? ये तो एक भाई का कर्तव्य था जो मैंने पूरा किया।
सुना सुना तुमने गोविंद, किसी के कहने पर तुमने देवता स्वरूप मामा जी पर संदेह किया। क्या अब भी तुम्हें इनमें कोई स्वार्थ दिखाई दे रहा है? बोलो बोलो गोविंद।
लगता है मुझसे कोई भूल हो गई है।
तो इनके पैर पकड़कर इनसे माफी मांगो।
अरे नहीं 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 बेटे, छोटों से गलती हो जाए तो बड़ों का फर्ज है कि उन्हें माफ कर दें। जाओ।
मामा जी, आपने भैया को लौटाकर हम पर बहुत बड़ा उपकार किया है।
अरे उपकार कैसा, उपकार परोपकार तो उस ईश्वर का है जिसने मेरा सपना पूरा कर दिया। अरे सारा परिवार एक हो जाए, इस सपने को पूरा करने के लिए मैंने क्या क्या प्रयास नहीं किए, लेकिन सही निशाना लगा तो इस बार।
नहीं समझा।
तो समझ मेरे बेटे, बीजू को लौटाकर जो उपकार मैंने उस परिवार पर किया है, उसके लिए मैं उनका सबसे बड़ा विश्वास पात्र बन गया हूं। अब अगर मैं उन्हें जहर भी दूध कहकर पिलाऊं तो वो खुशी से पी लेंगे। <laughs>
समझ गया बापू, समझ गया। इसका मतलब ये कि अब तुम अपना काम अंदर से करोगे।
और तू अपना काम बाहर से करेगा।
<laughs>